पर कहां सच्चा प्रेम यहां दुनिया में हो सकता है उसका एक छाया है एक गंग नाम के कवी हुए अखबर की सभा में बड़ा भारी सभा लगी थी अखबर को बड़ा अभिमान था अखबर की सवा में गंग ने एक सुन्दर छप्पे सुनाया था मात कहे मिरो पूत सपूत है बेनी कहे मिरो सुन्दर भईया तात कहे मिरो है कुल दीपक लोक में लाज कू अधिक बढ़या ध्यान से सुनिएगा मात कहे मिरो पूत सपूत है बेनी मतलब बेहन मात कहे मिरो पूत सपूत है बेनी कहे मिरो सुन्दर भईया तात कहे मिरो है कुल दीपक लोक में लाज को अधिक बढ़ेया और पत्नी कहे मिरो प्राण पती इनकी जाकर में लिऊँ बलेया पर कभी गंग कहें सुन शाह अखबर जिनकी गांठ सफेद रुपईया रहस से खुल जाए तो बड़े-बड़े समंद समाप्त हो जाए यहां कितनी भी आप भाव ना कर लो मूल में वो कलपना ही है महाराज हम जिसको अपना मान रहे हैं ऐसा लगता है कि वो अपना है पर कहां कितने दिन तक अपना रह सकता है कब तक मामला चलेगा कोई घर से गुजर जाए बड़ा शोक होता है पर धीरे-धीरे समय उस शोक को समाप्त कर देता है दीरे-धीरे-धीरे-धीरे दो दिन तक तो कुछ खाया नहीं फिर शरीर मांग करता है दीरे-धीरे-धीरे-धीरे अब कई तो मैं क्या बताऊं वो भी कोई नजदी की सम्मंध हो तो इतना शोक हो आसपास तो अभी जो कहते हो भईया बड़ा अच्छा आदमी चला गया अभी समसान में चिता को अगनी दे कर आए घर पहुँचते ही जिसके घर में मृत्य हो है वहीं बैठके दालपूरी खारे मारज कहां शोक बचा कहां बचा प्रिय वियोग सम दुख जग ना ही मारज हमने कहां अभी वियोग का अनुभव किया है वियोग का अनुभव मीरा ने किया है वियोग का अनुभव रगुनात दास गोश्वामी ने किया है अहां हां ऐसे ऐसे संतों के चरित्र का जब अनुभव करो पता ही नहीं है माराज अभी तो हम कहां उस साची प्रीती को जान सकें